यहाँ पे y आ रहा था, इसलिए हमने y की limit in form of function ले लिया। मैं इसकी इंटीग्रेशन करती हूँ। देखिए, जब मैं m की इंटीग्रेशन y के रिस्पेक्ट से करूँगी पार्शियल डेरिवेटिव आ रहा है डेरिवेटिव जो होता है आपके पास बेसिकली वो इंटीग्रेशन को कैंसिल कर देगा। तो ये तीनों चीज़ें जो है इंटीग्रेशन के साथ कैंसिल हो जाएंगी। यहाँ पे जस्ट आपका m फंक्शन आ जाएगा, m ऑफ एक्स वाई, और साथ में लिमिट आ जाएगी upper limit into lower limit, क्योंकि जब भी कभी डेरिवेटिव के साथ आप इंटीग्रेशन अप्लाई कर रहे होते हैं तो डेरिवेटिव और इंटीग्रेशन जो हैं वो आपस में कैंसिल हो जाते हैं और पीछे जस्ट वो फंक्शन बचता है और अपर लोअर लिमिट बचती है आपके पास। तो आपने फंक्शन लिखा, उसके अंदर अब अपर लिमिट पुट करें। अब y की लिमिट थी तो y की जगह पे पहले एफ टू आ जाएगा, माइनस फिर y की लिमिट थी लोअर लिमिट में, इसके अंदर जब पुट करेंगे तो y की जगह पे एफ वन आ जाएगा। दोनों को सेपरेट सेपरेट कर लेते हैं। फर्स्ट वाले को सेपरेट करें, इसको देखिए जब मैंने पहले लिख दिया माइनस साइन के साथ आ रहा था, ए से B integral m of x into comma f one d x आ गया। अब ये वाली चीज़ जो थी बेसिकली बच्चों ये आपके पास प्लस साइन के साथ आ रही थी जब आपने लिमिट ए बी ली थी, लेकिन मैंने इसकी लिमिट चेंज कर देनी है। जब आपको पता है मैं लिमिट चेंज करती हूँ बी से करूँगी, साथ में नेगेटिव साइन ज़रूर आ जाएगा। अब मैंने इसकी लिमिट क्यों चेंज की है, देखिए मुझे जो एम वाली टर्म है उसका आंसर माइनस की फॉर्म में चाहिए, क्योंकि जब मैंने यहाँ पे पीछे किया था एम के साथ माइनस साइन इन्वॉल्व हो रहा था, तो दोनों टर्म को माइनस बनाने के लिए ये टर्म पॉजिटिव आ रही थी, मैंने इसकी लिमिट्स आपस में चेंज कर दी। जब मैं लिमिट्स चेंज कर दूंगी यहाँ पे भी माइनस साइन आ जाएगा। अब अगर आप गौर करें ए पॉइंट से बी पॉइंट, बी पॉइंट से ए पॉइंट, इसका मतलब ये क्लोज कर्व बन रहा है, यानी कि देखें ए पॉइंट से बी पॉइंट, बी पॉइंट से ए पॉइंट, यानी कि यहाँ से यहाँ जा रहे हैं और फिर यहाँ से यहाँ आ रहे हैं, तो ये क्लोज्ड कर्व बन रहा है। और क्लोज्ड कर्व अगर आपके पास आ रहा हो उसको लिमिट्स की जगह आप उसके ऊपर सर्कल डाल के भी लिख सकते हो, वो क्लोज्ड कर्व है। डेट्स वाई इसको आप क्लोज्ड कर्व लिख दोगे और बता दोगे किसका फंक्शन था एम का और साथ में किस चीज़ का डेरिवेटिव था डी एक्स का। तो यहाँ से देखें partial double derivative partial m over partial y d x d y की वैल्यू आपके पास इक्वल आ गई है minus closed integral m d x के। अब देखें सिमिलरली आपने यहाँ पे क्या काम किया है, इस वाली चीज़ को इस वाली चीज़ के इक्वल ले आए हो, अब आप इस वाली चीज़ को इस वाली चीज़ के इक्वल प्रूव करोगे, उसके बाद एट दी एंड दोनों को ऐड कर दोगे। देखिए अब जब मैंने एन के रिस्पेक्ट से काम करना है, एन के रिस्पेक्ट से जब काम करना है तो देखें एक्स के रिस्पेक्ट से हमें लिमिट चाहिए और एक्स के रिस्पेक्ट से इसका मतलब फंक्शन की फॉर्म में लिमिट चाहिए। अब अगेन हम इस वाली पाथ को दो पार्ट्स में डिवाइड करेंगे और दो पार्ट्स, पार्ट्स में डिवाइड करने के बाद बताएंगे कि एक्स के रिस्पेक्ट से फंक्शन कौन सा आएगा और वाई के रिस्पेक्ट से ये वाली लिमिट आएंगी। जब डेरिवेटिव आपका देखें वाई के रिस्पेक्ट से था फंक्शन में वाई की लिमिट फंक्शन की फॉर्म में पुट की थी, एक्स एज इट इज़ आया था। अब एक्स के रिस्पेक्ट से आया तो एक्स के लिए फंक्शन लोगे और वाई की लिमिट ये वाली पुट कर दोगे। तो देखिए जब हमने एक्स के रिस्पेक्ट से फंक्शन बनाना है, मैं अब कौन सा पाथ ले रही हूँ, मैं एक पाथ ले रही हूँ ई ए से एफ तक, दूसरा पाथ मैं ले रही हूँ ई बी से एफ तक। पहले मैंने ए वाले पॉइंट्स के रिस्पेक्ट से लिया था, अब वाई एक्सिस पे देखें ई और एफ लाई कर रहा है, इसलिए हम एक दफ़ा लेंगे कि आपके पास ई ए एफ है और दूसरा लेंगे ई बी एफ है। तो देखिए ये बेसिकली दो कर्व में डिवाइड हो गया हुआ है, एक पाथ ई ए एफ आ गई, दूसरी ई बी एफ आ गई, और लेट कर लें कि ये वाली जो चीज़ है E B F E A F है, इसके रिस्पेक्ट से आपकी जो लिमिट आती है वो जी वन ऑफ वाई आ जाती है और जो ई बी एफ है ये वाला कर्व जो है इसके रिस्पेक्ट से जी टू ऑफ वाई के इक्वल है। जब आप वाई एक्सिस के रिस्पेक्ट से बात करते हो जो आपकी लिमिट होती है वो होती है राइट माइनस राइट से लेफ्ट की तरफ जाना होता है, तो इसलिए ऊपर आप बड़ी वाली लिमिट पुट कर दोगे, राइट वाली g two of x, g two of y, क्योंकि एक्स के रिस्पेक्ट से फंक्शन है तो एक्स का फंक्शन वाई की फॉर्म में आता है, जब वाई के रिस्पेक्ट से थी फंक्शन एक्स की फॉर्म में आया था तो एक्स की लिमिट आ जाएगी g one of y. Lower जो आपकी यहाँ पे लिमिट होगी और यहाँ पे लिमिट होगी, इस चीज़ को देखें, जब आपने यहाँ पे लिमिट एक्स एक्सिस से वाई एक्सिस की तरफ से आपने लिमिट जो है वाई के लिए कैलकुलेट करनी हो तो आपके पास ऊपर अपर लिमिट आती है, नीचे लोअर लिमिट आती है। और जब कभी आपका वाई फिक्स हो, आपने एक्स के रिस्पेक्ट से लिमिट देखनी हो, आप left limit minus right limit करते हो। लेफ्ट वाली लिमिट जो होती है वो जी वन ऑफ वाई आपने यहाँ पे लिया, राइट वाली limit g two of y ली है, उसके रिस्पेक्ट से करोगे, इसमें भी डेरिवेटिव इंटीग्रेशन को ख़त्म कर देगा, एन आ जाएगा, अपर लिमिट पुट करोगे, लोअर लिमिट पुट करोगे, अपर लोअर लिमिट पुट करने के बाद इसमें इस टर्म को अलग कर लोगे, इस टर्म को अलग कर लोगे। अब एन का आंसर हमें देखें प्लस की फॉर्म में चाहिए था, इसलिए आप क्या करोगे, जहाँ पे नेगेटिव आ रहा था वहाँ पे उसकी लिमिट को इंटरचेंज कर दोगे, लिमिट इंटरचेंज होगी, ऊपर एफ था वो नीचे आ जाएगा, ई ऊपर चला जाएगा, माइनस बाहर आ जाएगा, वो वाला माइनस ये वाला माइनस प्लस हो जाएगा, और ये भी एक क्लोज कर्व बन रहा था तो यहाँ से ये क्लोज्ड एन वाई के इक्वल आ जाएगा। अब यहाँ से एन की वैल्यू जो थी और जो एम की वैल्यू निकली थी, इन दोनों इक्वेशंस को अगर आप ऐड कर दो तो जो चीज़ हमने थ्योरम में प्रूव करनी थी वो हमारी इजीली प्रूव हो जाएगी।